इस गुरूप के जो एनुवल्स हैं उनको निडेरियन भी कहते हैं इस नेम आफ निडेरिया इस दूटू सिंगल कैवटी सिलन्ट्रॉन यानि इनको सिलन्ट्रॉन और इनके अंदर पैशल सेल्स होते हैं निडो बलास्ट इनकी वज़ा से इनको निडेरियन भी कहा जाता है निडेरियन जैशू बट जो नाट यव ओरर्गन और ओर्गन सिस्टम इनके अंदर टिशू लैवल ऑफ अर्गनाज़ेशन है जैसे हमने sponges की बात की तो sponges जो है वो cellular organization थी उनके अंदर बकाइदा tissue formation नहीं थी इस phylum के अंदर tissue formation है लेकिन इनके अंदर organ formation नहीं है that's why they possess tissue level of organization अगर इनकी symmetry के अगर हम बात करें तो they are radially symmetrical यानि इनकी जो body है उसको किसी भी plan से दो बराबर हिस्तों में तक्सीम किया जा सकता है अब अगर हम इनकी germ layers की बात करें तो इनका जो blastula है उसके अंदर दो germs layers है यानि एक्टोडर्म और endoderm इसी वज़ा से इनको diplo blastic animals कहते हैं अब ये देखने में आया है कि जो nidarians हैं इनके अंदर ectoderm और endoderm के इलावा एक third layer भी मौझूद है जिसको mesoglia कहते हैं और ये जो mesoglia है जो कि एक jelly की तरह की layer है इसके अंदर living cells भी मौझूद है लेकिन इसके बावजूद कि इसके अंदर living cells मौझूद है इसको true layer consider नहीं किया जाता detail investigation से ये पता चला है कि इनके अंदर जो mesoglia है उसके अंदर जो living cells है वो इस layer के अपने नहीं है बलके या तो ये अक्टoderm से move करके आते हैं या फिर endoderm से move करके आते हैं इस वजह से इनको diploblastic animal ही consider किया जाता है उसके लावा इनके अंदर no separate body cavity कोई separate body cavity इनके अ system it has a single aperture mouth but do not have anis इनके body के अंदर एक ही opening है which serve as a mouth as well as as anis उसके बाद they respire through body surface by diffusion यानि इनकी जो body है directly वहां से gas exchange possible है इनके अंदर कोई specialized system मौजूद नहीं है इसी दिके से they excrete through body surface by diffusion यानि जो excretory products हैं या excretory जो materials इनके अंदर produce होते हैं वो भी simple diffusion के जरिये body से exchange हो जाते हैं उसके लावा segmentations are absent in them, tentacles are present in them which act as appendages इनके अंदर एक special feature ये है कि इनके अंदर tentacles मौजूद हैं और ये जो tentacles हैं इनके उपर खास किसम के structures मौजूद होते हैं जिनको nematocyst कहते हैं nematocyst organ of offense and defense हैं इसके मदद से ये prey को paralyze कर सकते हैं और उसको capture कर सकते हैं उसके लावा they are mostly marine aquatic animals and are free living यानि mostly ये जो animals हैं ये aquatic हैं अब अगर हम इनके अंदर reproduction की बात करें तो they can reproduce sexually as well as asexually और इसकी examples के अगर हम बात करें तो सी पैन, सी फैन, brain corals ये सारे even जो corals हैं वो इनकी important examples हैं इसी तरीके से अगर हम hydra की बात करें तो hydra एक ऐसा animal है जो कि sealant trait से belong करता है इनके अंदर जो symmetry है वो radial symmetry है ये जो phylum है इनके जो members है वो diplo blastic है इनकी body के अंदर एक ही cavity होती है और ये cavity एक ही स्राख के जरिए communicate करती है बाहर के environment के साथ यानि इनका जो digestive system है वो sack like digestive system है यानि sack like digestive system ऐसा digestive system है जिसकी एक ही opening होती है जो कि mouth का का काम भी करें और एनस का काम भी करें उसके रावा इनके अंदर special feature ये है कि इनके body के अंदर tentacles हैं जिनको ये movement के लिए इस्तमाल करते हैं उसके रावा इनके अंदर organ of offense and defense मौजूद है जिनको हम nematocyst कहते हैं ये जो nemat इनको इस्तमाल करते हुए ये अपने prey को paralyze करते हैं उसके लावा ये डिपलोबलास्टिक एनिमल है इनके अंदर third layer मिजौगलिया की farm के अंदर मौजूद है लेकिन ये true layer नहीं है क्योंकि इनके अंदर अपने cells मौजूद नहीं होते उसके लावा ये जो phylum है ये mostly इसके जो members है वो aquatic है हाइडरा इस phylum के example है इनके अंदर जो power of regeneration है वो काफी high होती है यानि एक हाइडरा जो है इसके हम अगर चोटे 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 टुकडे भी कर दें तो हर टुकडे के अंदर ये सलाहियत है कि वो एक complete individual मनाए उसके लावा जो corals है वो इसके example है coral reef की जो formation है व इनके अंदर tissue level of organization तो मौझूद है लेकिन इनके अंदर जो tissues हैं वो arrange होके बकाइदा organ formation नहीं करते ये एक simple animal फाइला है इनके अंदर जो gas exchange है या जो excretory product का जो exchange है वो simple body के जरिये हो जाता है अगर हम इनके nervous system की बात करें तो इनके अंदर कोई खास nervous system नहीं है इनकी body के उपर एक nerve का net है जो कि sensitive है to the different types of stimuli